चलिए आगे बढ़ेंगे। वायुसेना के स्थापना दिवस को लेकर ये बड़ी खबर इस बीच आ रही है, वो आप दर्शकों को बता दें इस बीच सबसे पहले तो बड़ी खबर, वायुसेना का नब्बेवां स्थापना दिवस आज, और ये बड़ी जानकारी आपको यहाँ पर दे रहे हैं। Chandigarh में एयरफोर्स डे मनाया जा रहा है। Sukhna Lake पर वायुसेना के फ्लाइंग पास्ट होगी और बेहद महत्वपूर्ण राष्ट्रपति और रक्षा मंत्री मौजूद रहेंगे इस मौके पर। तो देश आज Indian Air Force Day मना रहा है। भारत इस साल अपना नब्बेवां वायुसेना दिवस मना रहा है। ये चार तस्वीरें, ऐतिहासिक तस्वीरें हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। एयर शो, वायुवीरों की परेड और साथ ही आसमान में शौर्य प्रदर्शन करते विमान भारतीय वायुसेना के एयर चीफ ने सलामी ली है। ये चार तस्वीरें आज के इस ऐतिहासिक दिन की। तो आपको बता दें कि भारत इस साल नब्बेवां वायुसेना दिवस मना रहा है। 1932 में स्थापित हुई भारतीय वायुसेना का जश्न इस बार Chandigarh में मनाया जा रहा है। इस अवसर पर आपको बता दें कि Chandigarh एयरफोर्स दुनिया की चौथी, जो Chandigarh में ये बनाया जा रहा है, और Indian Air Force दुनिया की चौथी बड़ी वायुसेना है। पवन सिवर वरिष्ठ संवाददाता हमारे साथ इस बीच जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। पवन, बेहद ही शान भरा आज का दिन है, वायुसेना अपना नब्बेवां स्थापना दिवस मना रहा है और सबसे बड़ी बात, रोचक बात यह कि पहली बार आज Chandigarh में या राजधानी दिल्ली से बाहर ये जो Indian Air Force अपना स्थापना दिवस मना रहा है।
हाँ बिल्कुल, आज Indian Air Force का नब्बेवां स्थापना दिवस है और इसका भव्य आयोजन जो है वो आज Chandigarh में किया गया है। Chandigarh की सुखना झील पर आज दोपहर बाद जो है वो वायुसेना अपना शानदार और जानदार शक्ति प्रदर्शन जो है वो करने वाली है। अपना जो है वो एक तरह से एयरफोर्स की जो बखूबी, जो एक लड़ने की ताकत है और एयरफोर्स के पास जो जो एक देश की रक्षा के लिए जो विमान है उनको जो उनके जरिए एक बड़ा प्रदर्शन आज एयरफोर्स डे पर होने वाला है। और देश की जो राष्ट्रपति हैं श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, वो यहाँ पर बतौर मुख्य अतिथि शिरकत कर रही हैं और देश के जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो भी यहाँ पर कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी कार्यक्रम में होंगे, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान होंगे। इसके साथ ही पंजाब के राज्यपाल और Chandigarh के प्रशासक बनवारी लाल पुरोहित जो है वो शामिल रहेंगे। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय भी रहेंगे। तो ये एक बड़ा शो आज जो है वो Chandigarh में होने जा रहा है और अभी जो है वो एयरफोर्स डे की शुरुआत हो चुकी है।
जी
Chandigarh जो एयरफोर्स स्टेशन है वहां पर सुबह से ही आज जो है वो एयरफोर्स की परेड जो है वो चल रही है और वहां के कार्यक्रम के बाद दोपहर बाद यानी दो बजकर पैंतालीस मिनट पर यानी ठीक पौने तीन बजे जो है वो Chandigarh में सुखना झील के ऊपर से Airforce Day के मौके पर जो एयर शो है वो देखने को मिलेगा और इस एयर शो को लेकर Chandigarh और आसपास के क्षेत्र में काफी ज्यादा लोगों में उत्साह है। तीस हजार के करीब जो पास है वो दिए गए हैं। रजिस्ट्रेशन जो है वो तीस हजार से भी ज्यादा लोगों का हुआ है और अभी भी बहुत सारी संख्या में ऐसे लोग हैं जो पास का इंतजार कर रहे हैं कि उन्हें भी एयर शो देखने का मौका मिले, उन्हें भी देश की वायुसेना की शक्ति प्रदर्शन को देखने का मौका मिले।
जी
लेकिन एक जो सीमित जगह है सुखना झील की, उसके चलते जो व्यवस्था है वो बनाई गई है। तीस हजार लोगों को पास जारी किए गए हैं। Chandigarh पुलिस प्रशासन की तरफ से पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। कई जो रूट है उनको भी आज डाइवर्ट किया गया है, लेकिन एक बहुत ज्यादा शानदार और भव्य जो एयर शो है वो आज Chandigarh में देखने को मिलेगा। जी
बिल्कुल, कितने बजे इस कार्यक्रम की पूरी शुरुआत जो है वो होगी? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह वहां पर पहुंचेंगे। अब पूरा कार्यक्रम किस तरीके से यहाँ पर रहने वाला है वो भी बताएं।
जी बिल्कुल अंजलि, आज Airforce Day के मौके पर Chandigarh एयरफोर्स स्टेशन में सुबह सवा नौ बजे से ही कार्यक्रमों की शुरुआत हो गई है। वहां पर आज जो है वो परेड हुई है और जो एयर चीफ मार्शल हैं वो यहाँ पर पहुंचे हैं और परेड की सलामी ली गई है। और उसके बाद एयरफोर्स स्टेशन के बाहर बाद जो बाहर के कार्यक्रम हैं उनकी औपचारिक शुरुआत जो है वो ठीक दो बजकर पैंतालीस मिनट पर सुखना झील पर होगी और देश की जो राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू वो पहुंचेंगी और इसके साथ साथ देश के जो गृह मंत्री हैं, माफ कीजिए, जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह वो पहुंचेंगे।
जी।
हरियाणा पंजाब के मुख्यमंत्री मौजूद रहेंगे, दोनों राज्यों के राज्यपाल मौजूद रहेंगे। पौने तीन बजे एयर शो की शुरुआत होगी। सुखना झील के ऊपर से जो एक एयरफोर्स के तय मानकों के हिसाब से जो एक ट्रैक बना है एयर शो के लिए, उसके ऊपर से जो है वो जोरदार एयर शो रहेगा। एक विमानों की जो गूंज है वो Chandigarh और आसपास पूरी जोरदार तरीके से लोगों को सुनाई देगी और जो हमारे देश की वायुसेना की शक्ति है उसका प्रदर्शन देखने को मिलेगा।
जी।
और ये एयर शो जो है वो ठीक चार बजकर पैंतालीस मिनट तक यानी पौने पांच बजे तक चलेगा और पौने पांच बजे के बाद एयर शो का जो है वो समाप्ति होगी। और इसके बाद जो है वो पंजाब के राज्यपाल और Chandigarh के प्रशासक बनवारी लाल पुरोहित के आवास पर यानी पंजाब जो राजभवन है वहां पर सभी के लिए जो है वो एक कार्यक्रम रखा गया है। वहां सभी जो विशिष्ट अतिथि हैं वो पहुंचेंगे।
जी।
और आज जो देश के जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू वो रात्रि ठहराव Chandigarh में ही करेंगी।
हम्म।
कल उनका Chandigarh में ही जो है वो एक दूसरा कार्यक्रम है जहां पर वो जो वो छात्रों को डिग्रियां जो है वो वितरित करेंगी।
जी।
पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज यानी पैक में पहुंचेंगी। तो दो दिन का ये द्रौपदी मुर्मू का जो है वो Chandigarh का कार्यक्रम है। आज वो एयर शो में बतौर मुख्य अतिथि पहुंचेंगी। कल जो है वो पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज में डिग्री वितरण समारोह में शिरकत करेंगी और आज उनका जो रात्रि ठहराव है वो Chandigarh में ही रहने वाला है।
जी। जी।
जी
अब पवन, एयर शो की बात करें तो इस बार बेहद खास यहाँ पर रहने वाला है। लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो भी आज अपना दमखम दिखाते नजर आएंगे।
हाँ बिल्कुल, आज का एयर शो जो है वो आ, हमारे लिए गर्व का पल होगा उस वक्त जब हमारे देश की वायुसेना की शक्ति हम आसमान में देखेंगे और तमाम जो हमारे पास हमारी भारत की जो वायुसेना में जो एयरक्राफ्ट हैं वो अपने अपना हुनर जो है वो दिखाएंगे, किस तरीके से जो है वो वो हुनर दिखाते हैं।
जी
ये इसके लिए लोगों को बेसब्री से इंतजार है।
बिल्कुल।
जब यहाँ पर रिहर्सल चल रही थी, दो बार रिहर्सल हुई है, उस दोनों बार की रिहर्सल में भी लोगों में बहुत ज्यादा उत्साह देखने को मिला है और लोग भारी संख्या में जो है वो जो है वो यहाँ पर सुखना झील पर पहुंचे।
जी बिल्कुल।
तो ऐसे में आज का जो कार्यक्रम है वो काफी भव्य होगा, जानदार शानदार जो कार्यक्रम है वो आज एयरफोर्स डे के मौके पर होगा और हमारे देश की जो वायुसेना है वो अपनी शक्ति का प्रदर्शन नब्बेवें एयर दिवस के मौके पर करेगी।
जी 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 जी
जी।
जी बहुत बहुत शुक्रिया पवन सिवर इस तमाम जानकारी के लिए। तो आज का एयर शो जो है बेहद भव्य रहने वाला है। भारतीय एयरफोर्स जो है वो अपना नब्बेवां स्थापना दिवस मना रही है।